Hi friend, I D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम प्रतिरोध के बारे में पढ़ेंगे। देखिए इसमें प्रतिरोध दो तरह से जोड़ा जाता है, एक तो श्रेणी क्रम जोड़ा जाता है, ये समांतर क्रम जोड़ा जाता है। दोस्तों इस विद्युत चैप्टर से हमने इसके पहले चार वीडियो बना दिए, यदि वो वीडियो नहीं देखें तो प्ले लिस्ट से वीडियो जरूर देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए कह रहा है एक दो ओम का प्रतिरोध एक चार ओम का प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। कैसे जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में। तो अगर इसके पहले वीडियो देखेंगे तो उसमें भी आपको इस ये सब क्वेश्चन पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो देखिए श्रेणी क्रम में किस तरह से जोड़ा जाता है प्रतिरोध, ये क्या होता है श्रेणी क्रम में, जैसे मान लेते हैं दो प्रतिरोध है तो कैसे सीधे सीधे जोड़ा जाता है, आर वन प्लस के are to, तो आर वन का वैल्यू कितना दिया है, दो दिया है, और आर आर टू का वैल्यू कितना दिया है, चार दिया है, तो कितना हो जाएगा, छः ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये, चार दो कितना हो जाएगा, छः ओम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। आपको ये भी ध्यान रखना है, देखिए श्रेणी क्रम में धारा का मान समान होता है, ध्यान देना है, श्रेणी क्रम में धारा का मान समान होता है और समांतर क्रम में किसका मान समान होता है, विभवांतर का, ठीक है। आपको ये भी ध्यान रखना है, विभवांतर यानी वोल्टेज का मान क्या होता है, समान होता है, किसमें, समांतर क्रम में। अगला क्वेश्चन है, यदि छः ओम और नौ ओम और छः ओम के प्रतिरोध समांतर क्रम में संयोजित हो तो परिणामी प्रतिरोध कितना होगा। देखिए जब समांतर क्रम की बात करेगा तो एक बटे में जोड़ा जाता है। कैसे जोड़ा जाता है, एक बटे में जोड़ा जाता है। तो एक बटे में कैसे जोड़ेंगे, जैसे एक बटे आर हो गया, एक इसके बराबर होगा एक बटे छः प्लस एक बटे नौ और प्लस कितना होगा, एक बटे छः होगा। अब इसका एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, छः नौ छः का एलसीएम कितना आएगा, अट्ठारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा। अब जब छः से भाग करेंगे कितने बार जाएगा, तीन बार, छः त्रिक अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह और छः त्रिक अट्ठारह, तो ऊपर जोड़ेंगे तीन दुई पाँच, पाँच तीन आठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, आठ, आठ बटे कितना होगा, अट्ठारह। अभी जब पलटेगा तो आर बराबर कितना हो जाएगा, अट्ठारह बटे आठ हो जाएगा। ऐसे काट भी सकते हैं, दुई चौक आठ, दुई नौ अट्ठारह, जब पलटेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ बटे चार हो जाएगा, क्योंकि देखिए एक बटे आर बराबर इतना है, तो जब आर बराबर निकलेंगे तो नौ बटे चार हो जाएगा। अब देखिए जब इसको भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ बटे चार, यानी देखिए चार दूनी पहले क्या होगा, चार दूनी आठ हो जाएगा। कितना होगा, चार दूनी आठ होगा, ठीक है। चार दूनी कितना होगा, आठ होगा। कितना बचेगा, एक दशमलव लगाएंगे दस हो जाएगा, और फिर चार दूनी कितना होगा, आठ होगा, ठीक है। दो दशमलव दो से एक ही ऑप्शन शुरू, यानी दो दशमलव दो पाँच आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अभी इसके पहले श्रेणी क्रम वाले में बताएं आपको, उसमें धारा का मान समान होता है और समांतर क्रम में क्या होता है, इसमें विभवांतर यानी वोल्टेज का वैल्यू समान होता है। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए इसको भी समांतर क्रम में जोड़ना है तो आपको क्या करना है, देखिए समांतर क्रम में कैसे जोड़ेंगे इसको, एक बटे आर किसके बराबर होगा, एक बटे दस प्लस एक बटे पंद्रह और प्लस एक बटे तीस। अब एक कितना हो जाएगा, इसका एलसीएम तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीस, तो दस तिया तीस, पंद्रह दूनी तीस और तीस एक कम तीस हो जाएगा। तो तीन दुई पाँच एक छः, तो कितना होगा छः बट्टे तीस हो जाएगा। छः से कम छः, छः पाँच छः तीस। अब देखिए एक बटे आर बराबर अगर एक बटे पाँच है तो आर बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तीस ओम प्रतिरोध वाले एक इलेक्ट्रिक लैंप में छः ओम प्रतिरोध वाले एक चालक को छः वोल्ट की बैटरी के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। परिपथ में कुल प्रतिरोध ज्ञात करना। सिर्फ आपने इसमें पूछा है परिपथ में कुल प्रतिरोध कितना होगा, तो भाई श्रेणी क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, सीधे सीधे जोड़ा जाता है। तो परिपथ में जो प्रतिरोध है कितना होगा, तीस ओम ही होगा और छः ओम होगा, तो तीस छः कितना हो जाएगा, ये छत्तीस हो जाएगा। कितना होगा, छत्तीस हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अच्छा देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछा है, आपको एक फार्मूला याद होना चाहिए, अभी बता दे रहे हैं आपको। कह रहा है राम ने पचास वाट और दो सौ बीस वोल्ट रेटिंग वाला एक बल्ब खरीदा, इस बल्ब को दो सौ बीस वोल्ट की आपूर्ति से संयोजित किए जाने पर इसका प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो देखिए जो पावर बराबर होता है वो क्या होता है, बी स्क्वायर बटे आर होता है। ये फार्मूला आपको ध्यान देना है, बी स्क्वायर बटे कितना होता है, आर होता है। अब यहाँ से आर अगर निकालना हो तो ये पी के जगह पर आ जाएगा, पी इसके नीचे आएगा, यानी फार्मूला कितना बन जाएगा, आर बराबर कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर बटे पी, बी स्क्वायर बटे कितना होगा पी। अब देखिए यहाँ पे रख देंगे, बी स्क्वायर का वैल्यू कितना चाहिए, ये वाला रखो चाहे ये वाला, दोनों एक ही है, ठीक है। तो कितना होगा दो सौ बीस, कितना होगा दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस होगा, ठीक है। और नीचे कितना हो जाएगा, देखिए कैलकुलेशन दोस्त अपने से कर सकते हैं, थोड़ा यहाँ से जो मेरा पेन है थोड़ा अच्छा से काम नहीं कर रहा है, लेकिन कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। और जो पावर दिया कितना दिया है, पचास दिया, कितना दिया, पचास दिया है। अब इसी को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। इसी को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, नीचे पाँच है, ठीक है। तो देखिए अब इसको जब काटेंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो ये कट जाएगा, देखिए ये पाँच से ही कट जाएगा ये वाला, ठीक है। पाँच चौक बीस, दो बचेगा पाँच चौक बीस। अब इधर बाईस है, इधर चौवालीस है, तो जब गुणा करेंगे, ठीक है, बाईस का चौवालीस में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ठीक है, बस चार दूनी आठ यानी इकाई का अंक सब में आठ है, तो जब गुणा करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, हम आपको बता दे रहे हैं नौ सौ अड़सठ ही आ जाएगा, ठीक है। अच्छा अगर गुणा करना है कैसे करेंगे, देखिए अगर हम चौवालीस को अलग कर देंगे तो कितना होगा, दो गुणे बाईस लिख सकते हैं कि नहीं, दो गुणे बाईस, चौवालीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणे बाईस, और इधर कितना है, ये बाईस है ही, तो देखिए बाईस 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 का स्क्वायर कितना होता है, बाईस का बाईस में करेंगे कितना होगा, चार सौ चौरासी हो जाएगा, और चार सौ चौरासी में दो का करेंगे, ठीक है, तो कितना होगा, चार सौ चौरासी का दो में करेंगे दो चौक आठ, दो आठ सोलह और दो चौक आठ, एक नौ हो जाएगा। तो कौन सा होगा, नौ सौ अड़सठ हो जाएगा। देखिए आपको बस फार्मूला बता दें, कैलकुलेशन आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि धारा को दोगुना और विभवांतर को आधा कर दिया जाए तो होगा। अब देखिए क्वेश्चन में कह रहा है यदि धारा को दोगुना कर दिया जाए और विभवांतर को आधा कर दिया जाए तो प्रतिरोध होगा। अब देखिए हम ओम के नियम से जानते हैं बी बराबर कितना होता है, I R होता है। कितना होता है, I R. अब देखिए इसमें हमें क्या निकालना, प्रतिरोध निकालना। तो अगर आर हमें निकालना है तो आर किसके बराबर होगा, ए आर किसके बराबर होगा आपका, ए बी बटे आई के बराबर होगा। क्या होगा, बी बटे आई के बराबर होगा। अब कह रहा है इसमें धारा को दोगुना कर दिया जाए, यानी जो पहले धारा था अब इसको क्या कर दिया जाए, दो गुना कर दिया जाए, और विभवांतर को आधा कर दिया जाए, यानी ये जो वोल्ट है इसको आधा कर देंगे तो बी बटे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अच्छा देखिए जब कैलकुलेशन करेंगे तो ये वाला दो नीचे आ जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा, ये ये भी, ये दो इधर नीचे आएगा, ये भी दो नीचे है, तो कितने नीचे हो जाएगा, चार, और ऊपर कितना होगा, बी बट ए, बी बटे कितना हो जाएगा, आई हो जाएगा। यहाँ पर धारा है तो आई होगा, कितना होगा, धारा होगा, यानी जो भी पहले प्रतिरोध था उसका कितना हो जाएगा, एक बटे चार हो जाएगा, यानी चौथाई हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही होगा, एक चौथाई हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है तो प्रत्येक प्रतिरोध में विभवांतर, देखिए विभवांतर श्रेणी क्रम में अलग अलग होते हैं, धारा का वैल्यू क्या होता है, समान होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या हो जाएगा, यहीं आपको बताना है। तो क्या होगा, प्रतिरोध के समानुपाती होता है, विभवांतर क्या होता है, श्रेणी क्रम में प्रतिरोध के समानुपाती होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित चित्र में प्रदर्शित बिंदु ए और बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। देखिए जब भी ये बैटरी लगा हुआ ये प्लस सिरा है, ये माइनस सिरा है, तो यहाँ से जब भी धारा जाएगा, ठीक है, तो जब भी धारा जाएगा तो देखिए यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, तो जहाँ पर धारा डिवाइड होता है, ठीक है, जहाँ पर धारा अलग अलग जाता है वो समांतर क्रम में होता है, जिसमें धारा सेम जाता है वो श्रेणी क्रम में होता है। तो देखिए इसमें जो धारा जाएगा क्या होगा, समान होगा, यानी ये दोनों श्रेणी क्रम में होंगे, उसके बाद जो ये आएगा ये समांतर क्रम, ये देखिए मिलके जब एक बनेगा तो ये फिर दोनों किस में आ जाएंगे, समांतर क्रम में आ जाएंगे। तो पहले देखिए श्रेणी क्रम में जोड़ना बहुत आसान है। देखिए ये तीन ओम है, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो ये तीन ओम है, ये भी तीन ओम है, तो श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तीन ओम तीन ओम कितना होगा, छः ओम हो जाएगा। अब ये दोनों मिलके कितने ओम बन जाएंगे, छः ओम बन जाएंगे। कितने बन जाएंगे, छः ओम। और ये कितना है, तीन ओम। अब ये दोनों किसमें जुड़ेंगे, समांतर क्रम में। अब समांतर क्रम में कितना होगा, एक बट्टे में जोड़ा जाता है तो कितना होगा, एक बट्टे छः एक बटे छः प्लस एक बटे तीन होगा, एक बटे छः और एक बटे तीन होगा, तो एलसीएम इसका कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। ये कितना एक होगा, ये कितना होगा, दो होगा, यानी ये कितना हो जाएगा, तीन बटे छः। तीन बटे छः मतलब कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः, यानी एक बटे दो हो जाएगा। एक बटे दो मतलब कित, अब देखिए कितना है, एक बटे दो एक किसके बराबर है, एक बटे आर के, क्योंकि समांतर क्रम में जुड़ रहा है ना, तो एक बटे आर बराबर एक बटे दो है, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, सिर्फ दो हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक के प्रतिरोध पर उसकी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो किसी चालक के प्रतिरोध पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता, देखिए ये फार्मूला आपको ध्यान होना चाहिए कि जो आर बराबर होता है किसके बराबर होता है, रो एल बाई ए के बराबर होता है। और रो क्या इस, देखिए अब यहाँ पे क्या है, ये लंबाई है, ये क्षेत्रफल है, ये पदार्थ पे डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पर लंबाई एल हो गया, ठीक है, तापमान भी प्रतिरोध डिपेंड करता ही है, उसके मोटाई पे डिपेंड करता है, ठीक है, यानी उसके क्षेत्रफल पर डिपेंड करता है, उसकी आकृति यानी बनावट पे डिपेंड नहीं करता। तो यही पूछा है किसका प्रभाव नहीं पड़ता, तो आकृति का प्रभाव नहीं पड़ता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, ए वाला सही होगा। देखिए प्रतिरोध चार कारक पे डिपेंड करता है, आपके लंबाई पे, क्षेत्रफल पे, उसके पदार्थ पे डिपेंड करता है और तापमान पे करता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि किसी दिए गए धातु के तार को वैद्युत प्रतिरोधकता का प्रभावित करती है। अब इसमें देखिए पूछा है प्रभावित करती है, तो कौन करती है, तार के पदार्थ की प्रकृति, ठीक है, तार की मोटाई, तार की आकृति, तार की फेरों की संख्या। तो वैद्युत प्रतिरोधकता उसकी पदार्थ की प्रकृति पर डिपेंड करती है, ठीक है, यानी वो तांबा का है, ठीक है, कि एल्युमिनियम का है, किसका बना हुआ इस पर ज़्यादा डिपेंड करती है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए बहुत आसान क्वेश्चन पूछा हुआ है कि प्रतिरोध को किस प्रतीक द्वारा निरूपित किया जाता है। तो प्रतिरोध को ऐसे दिखाया जाता है, ठीक है, और ये क्या है आपका सेल है, ठीक है, ये क्या है सेल है। ऐसे ज़्यादा बना देंगे ग्रुप सेल हो, ये ग्रुप का सेल रहेगा, ठीक है, यानी ये दो से दो, दो अधिक हो जाएगा तो ये बैटरी हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें प्रतिरोध कौन सा हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसमें, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक का प्रतिरोध के अनुक्रमपाती होता है। आपको बताना है किसी चालक का प्रतिरोध किसके अनुक्रमपाती होता है। तो अभी देखिए आर बराबर क्या होता है, रो एल बाई ए होता है। रो किसके बराबर होता है, एल बाई ए। तो अनुक्रमपाती या तो पदार्थ पे डिपेंड करेगा या तो उसकी लंबाई पे। तो कह रहा है टर्मिनलों के बीच विभवांतर पर, तो ये नहीं होगा। प्रवाहित होने वाली धारा पे नहीं होता है। चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ये व्यतिक्रमपाती होता है चालक की लंबाई पर। तो कौन सा इसका सही होगा, इसका डी वाला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि दो ओम, तीन ओम, चार ओम, छः ओम, बारह ओम के प्रतिरोध वाली पांच कुंडलीय संयोजन से प्राप्त होने वाली अधिकतम और न्यूनतम प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा देखिए हम आपको बता दें, जब भी अधिकतम की बात कहेगा तो आपको श्रेणी क्रम में जोड़ना है, और जब न्यूनतम भी की बात करेगा तो समांतर क्रम में जोड़ना है। तो अधिकतम के लिए श्रेणी क्रम में जोड़ दीजिए, श्रेणी क्रम में सीधे सीधे जोड़ा जाता है। तो दो होगा, दो तीन, देखिए दो तीन पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह और पंद्रह बारह सत्ताईस होगा, यानी सत्ताईस ओम आएगा। अब देखिए इसमें अट्ठाईस शुरू है, नहीं होगा, यानी यही इसी में से दो होगा, ठीक है। अब एक तो सत्ताईस हो गया, आप समांतर क्रम में जोड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक बटे में जोड़ना है। कैसे जोड़ना है, एक बटे में जोड़ना है। तो एक बटे में कैसे जोड़ेंगे, अब देखिए ये क्या होगा, एक बटे दो, क्या होगा, एक बटे दो होगा, कितना होगा, एक बटे दो। थोड़ा डिजिटल पेन चल नहीं रहा है मेरा, ठीक है, आप इसको एक बटे में जोड़ लीजिएगा, हम आपको आंसर बता दे रहे हैं इसका कितना आएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पर जो हमारे पास पीडीएफ वहाँ आंसर है तो इसमें है क्या है, इसका पॉइंट सेवन फाइव है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा। देखिए इसको क्या करना है, एक बटे दो प्लस एक बटे तीन, एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे चार, एक बटे छः, एक बटे बारह करके जोड़ेंगे तो जो भी वैल्यू आएगा एक बटे आर के बराबर आएगा, तो पलटेंगे तो आर का वैल्यू आएगा, तो इतना ही आपका आएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रतिरोधों को समांतर क्रम संयोजन में संयोजित करने पर परिणामी प्रतिरोध होगा। कह रहे प्रतिरोधों को समांतर क्रम में संयोजन में संयोजित करने पर परिणामी प्रतिरोध होगा, तो कितना होगा इसका, सबसे कम प्रतिरोध से कम होता है। तो जैसे मान लेते हैं तीन प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तो मान लेते हैं जैसे दो है, एक, एक तीन है और एक चार है, तो जो इसका जो तुल्य प्रतिरोध होगा यानी जो परिणामी प्रतिरोध होगा सबसे कम प्रतिरोध वाले से भी इसका वैल्यू क्या आएगा, कम आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही, उसका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि देखिए वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, प्रतिरोधों को समांतर क्रम में संयोजित करने पर परिणामी प्रतिरोध क्या होगा, सबसे कम प्रतिरोध से कम होगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ का विद्युत बल्ब के तंतु में प्रयोग किए जाने हेतु उस उसमें से इनमें से कौन सा गुणधर्म होना आवश्यक है। तो कौन सा इसमें गुणधर्म होना आवश्यक है आपको बताना है। तो चलिए कमेंट करके बताइए कौन सा गुण होना आवश्यक है। उसमें क्या होना चाहिए, उच्च प्रतिरोधकता होना चाहिए। क्या होना चाहिए उसमें, उच्च प्रतिरोधकता होना चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही होगा। कौन सा होगा उसमें, बी वाला सही होगा। क्वेश्चन है कि एक विद्युत परिपथ तप्त किए जाने पर 540 वाट प्रति मिनट की दर से ऊर्जा की खपत होती है। यदि परिपथ टर्मिनलों पर वोल्टेज 270 वोल्ट हो तो परिपथ का प्रतिरोध कितना होगा। तो अभी फार्मूला पढ़े हैं कि आर बराबर कितना होता है भाई, बी स्क्वायर बटे पी। ये क्वेश्चन अभी इसके पहले लगा चुके हैं। ये कितना होता है, बी स्क्वायर बटे पी। तो बी स्क्वायर का वैल्यू है कितना, अब यहाँ से ध्यान से देखिए वोल्टेज कितना दिए 270। अब यहाँ पे स्क्वायर होता है तो दो बार लिखेंगे तो कितना हो जाएगा ये दो सौ सत्तर गुणे दो सौ सत्तर ठीक है, और नीचे कितना है पावर, पावर है कितना 540 है, कितना है 540 है, पाँच सौ, एक मिनट, 540 लिखना, रुक जाइए, यहाँ लिख दे रहे हैं 540। अच्छा देखिए पाँच दो सौ सत्तर का जस्ट डबल होता है, ठीक है, 270 का जस्ट डबल होता है। अब दो से काटेंगे कितना होगा, 135 बार कट जाएगा, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तांबे की, तांबे की निम्न प्रतिरोधकता के कारण इसका उपयोग में किया जाता है, तो किसमें किया जाता है यही आपको बताना, तो किसमें किया जाता है, इस संचार संचरण लाइनों में किया जाता है। किसमें किया जाता है, संचरण लाइनों में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि देखिए एल लंबाई आर त्रिज्या और रो प्रतिरोधकता वाले एक तार का प्रतिरोध होगा, तो अभी पढ़े हैं कि आर बराबर कितना होता है, आर बराबर रो एल बाई ए होता है। बस यहाँ पर त्रिज्या दे दिया तो इसका क्षेत्रफल क्या कर देना, पाई आर स्क्वायर कर देना है। अब देखिए किसमें किया, rho L pi R square, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला ही सही हो जाएगा। ठीक है, बस एरिया की जगह क्या लिख देना, पाई आर स्क्वायर लिख देना, तो ऊपर रो एल रहेगा नीचे पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर न्यू हैं प्लीज़ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा, क्योंकि लाइक कमेंट करना फीडबैक, लाइक कमेंट करना ये फ्री कॉस्ट होता है, तो इसको जरूर कर दीजिए कर दीजिएगा। विद्युत चैप्टर का ये पांचवा वीडियो, इससे पहले चार वीडियो और अपलोड कर दिया गया है, यदि वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और दोस्तों साथ साथ देखिए केमिस्ट्री का भी चल रहा है, उसमें पूरा पीरियोडिक टेबल कंप्लीट कर दिया गया है, उसको भी प्ले लिस्ट से वीडियो जरूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये सीधे सीधे फार्मूले से पूछ लिया है, ये तो बहुत आसान हो जाएगा कि समांतर क्रम संयोजन में संयोजित प्रतिरोधों का परिणामी प्रतिरोध का सूत्र निम्न में से क्या है। तो समांतर क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, कि एक बटे में जोड़ा जाता है, तो एक बटे में तो ये दिख नहीं रहा है इसमें, देखिए यहाँ पे है एक बटे आर बराबर कितना होता है, एक बटे R one R two R three. अब यहाँ देखिए सिर्फ आर दे दिए इसलिए गलत हो जाएगा, कौन सा सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समान लंबाई व्यास के तांबे चांदी नाइक्रोम और कांच के चार तार हैं, इन तारों में से किसका प्रतिरोध सबसे अधिक होगा। आपको बताना है इसमें से किसका प्रतिरोध सबसे अधिक होगा, तो किसका सबसे अधिक हो जाएगा। देखिए आपको इसका, इसका प्रतिरोध सबसे अधिक होगा तो ये कांच के तार का होगा। किसका होगा, कांच के तार का होगा, क्योंकि सबका प्रतिरोधकता याद होना चाहिए तभी ये क्वेश्चन कर पाएंगे। तो कुछ क्वेश्चन डाटा आपको याद भी करना पड़ेगा, तो इसमें आपको यह ध्यान रखना है कि कांच के तार के प्रतिरोधकता सबसे अधिक होती है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कि अन्य मापदंडों को स्थिर रखते हुए प्रतिरोध की लंबाई पर इसका मान दोगुना हो जाता है। कह रहा अन्य मापदंडों को स्थिर रखेंगे प्रतिरोध की लंबाई पर इसका मान दोगुना हो जाता है, तो दोगुना करने पर, ठीक है, क्या करने के, प्रतिरोध की लंबाई लंबाई दोगुना करने पर इसका मान क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा, क्योंकि आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है, एल होता है, तो लंबाई दोगुना करेंगे तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि समांतर क्रम में संयोजित 10 ओम 40 ओम के प्रतिरोधों का निवल यानी नेट रेजिस्टेंस प्रतिरोध कितना होगा। कह रहा समांतर क्रम में संयोजित 10 ओम और 40 ओम के दो प्रतिरोध, तो देखिए समांतर क्रम में कैसे जोड़ेंगे, एक बटे दस एक इसके बराबर एक बटे आर के बराबर होगा, एक बटे दस प्लस एक बटे चालीस, तो एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा इसका, चालीस दस का एलसीएम कितना आएगा भाई, चालीस आ जाएगा, कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। तो क्या होगा, दस चौक चालीस हो जाएगा, चालीस एक कम चालीस, यानी पाँच बटे चालीस हो जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस यानी एक बटे कितना होगा, आठ हो जाएगा। तो ये एक बटे आर बराबर होगा, ध्यान दीजिएगा एक बटे आर बराबर आठ होगा। तो अगर आपको आर निकालना है, तुल्य प्रतिरोध कितना होता है, आर होता है, तो पलटेंगे कितना हो जाएगा, आर हो आठ हो जाएगा। एक बटे आठ देखिए ऑप्शन में दिए, ये मत कर देना, ठीक है। तो कितना हो जाएगा इसका, सी वाला सही होगा। कौन सा सही होगा इसका, सी वाला सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि एक चालक का प्रतिरोध ताप में परिवर्तन के लगभग अप्रभावित रहता है, यह चालक का बना हुआ है, तो यह किस चालक का बना हुआ है, ये मैग्नीन। ध्यान दीजिएगा, ये चालक का प्रतिरोध ताप में परिवर्तन से लगभग अप्रभावित होता है, लेकिन जितने चालक होते हैं ध्यान दीजिएगा वो टेम्परेचर पर यानी ताप पर डिपेंड करते हैं, लेकिन मैग्नीन होता है नहीं करता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, चालक किसका बना होना चाहिए, मैग्नीन का बना होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि समांतर क्रम संयोजन में संयोजित कई प्रतिरोधों के लिए इनमें से कौन सा कथन सत्य है। आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। अब देखिए इसमें आपको तीन ऑप्शन दिया, तीनों अगर ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए कह रहा है सभी प्रतिरोध दिए गए बिंदुओं के बीच संयोजित होते हैं, ये बात सही है। देखिए समांतर क्रम में क्या होता है, एक जैसे एक बिंदु ए है, ठीक है, और एक बिंदु है, तो इन्हीं बिंदुओं के बीच जितने भी प्रतिरोध ऐसे जुड़े रहेंगे, ऐसे ऊपर नीचे इन्हीं बिंदुओं के बीच जुड़े रहेंगे, यानी पहला वाला सही है। परिपथ का कुल तुल्य प्रतिरोध बेस्ट प्रतिरोध से अधिक होता है, नहीं होता है, सबसे कम प्रतिरोध से कम होता है। ये क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, यानी दूसरा क्या दिया है, गलत दिया है। प्रत्येक प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच विभवांतर समान होता है, समांतर क्रम में विभवांतर क्या होता है, समान होता है, यानी ये सही है, यानी पहला और तीसरा सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि 2200 वाट का एक इलेक्ट्रिक टोस्टर 220 वोल्ट पर संचालित होती है, इसकी कुंडली का प्रतिरोध। देखिए कौन से फार्मूले से लगाना है इसको, इसका क्या होगा, बी स्क्वायर बटे पी से लगा लेना है, ठीक है। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कितना आ रहा है। अगला क्वेश्चन है कि चार ओम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए बारह ओम के कितने प्रतिरोधों को समांतर क्रम में संयोजित किया जाना चाहिए। देखिए ये थोड़ा सा नया क्वेश्चन हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है। कह रहा है चार ओम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, यानी चार प्राप्त करना है तो कितने को जोड़ा जाए, ठीक है, कितने को जोड़ा जाए। अब देखिए चार तभी कह रहा है चार आने रिजल्ट कितना आना चाहिए, परिणामी एक बट्टे चार आना चाहिए। और कितने ओम है, बारह है, कितने ओम है, बारह ओम के कितने प्रतिरोध। तो मान लेते चार कब आएगा, जब आप एक बट्टे बारह, एक बट्टे बारह और एक बट्टे बारह जोड़ेंगे तो ऊपर कितना हो जाएगा, तीन बट्टे बारह होगा। तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, यानी एक बट्टे चार, यानी तभी तो एक बट्टे चार आएगा, यानी जब तीन प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता पर निर्भर करती है, ठीक है। अब इसमें देखिए पूछा है निर्भर करती है, देखिए एग्जाम में ये ध्यान देना है कि निर्भर नहीं करती है, निर्भर करती है। तो अभी बताए हैं प्रतिरोधकता किस पे डिपेंड करती है, निर्भर करती है आपको तापमान पर निर्भर करती है। यहाँ पर देखिए प्रतिरोध नहीं कह रहा है, यहाँ पर प्रतिरोधकता कह रहा है, इसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ये तापमान पर निर्भर करती है, ये नहीं कि लंबाई देखिए आर बराबर पढ़ें कि रो एल बाई ए होता है, लंबाई करके चले आ रहे हैं। यहाँ देखिए प्रतिरोधकता का आती है, ठीक है, यहाँ पर प्रतिरोधकता कहाँ है तो ये किस पे डिपेंड करती है, उसके तापमान पे डिपेंड करती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। तो देखिए पदा-, पदार्थ का प्रतिरोध तार की त्रिज्या के अनुक्रमानुपाती होता है, नहीं अन-, भाई क्षेत्रफल नीचे होता है तो त्रिज्या भी तो नीचे आएगा, वो व्यतिक्रमानुपाती होगा, ठीक है। पदार्थ के प्रतिरोध तार की लंबाई, लंबाई के व्यतिक्रमानुपाती नहीं अनुक्रमानुपाती होता है। तार का प्रतिरोध इसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है, ये सही है। तार का जो प्रतिरोध होता है उसकी लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। देखिए पढ़े ना, rho L by A, rho L by A. अब नीचे जैसे क्षेत्रफल है तो नीचे क्या होगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ें कह रहा था, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि तार की लंबाई दोगुनी कर दिया जाए और तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आधा कर दिया जाए तो पदार्थ की यहाँ पर देखिए कह रहा प्रतिरोधकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए अगर प्रतिरोध कहा होता तो हम रो एल बाई वाला फार्मूला लगाते, लेकिन यहाँ पर प्रतिरोधकता कहा है, तो जो प्रतिरोधकता है यानी जिसको विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है, ये तार के पदार्थ पर निर्भर करता है, ठीक है, उसके लंबाई चौड़ाई पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ किस पे करता है, वो जो पदार्थ किस मटेरियल का बना है। तो कह रहा है कि लंबाई चौड़ाई पे अगर इसको आधा करेंगे, डबल करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी अपरिवर्तित रहेगा। ध्यान दीजिएगा, जो प्रतिरोधकता है यानी जो विशिष्ट प्रतिरोध है, ठीक है, ये किस पे डिपेंड करता है, उसके पदार्थ पे, यानी तार किस पदार्थ का बना हुआ है, लंबाई चौड़ाई से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्या होगा, ये अपरिवर्तित रहेगी। अगला क्वेश्चन है कि चार ओम प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच विभव पात यानी विभवांतर ज्ञात करना है, किसके बीच, चार ओम के। अब देखिए जब भी आपको विभवांतर ज्ञात करना है तो आपको ये परिपथ का क्या पता होना चाहिए, धारा पता होना चाहिए। अब श्रेणी क्रम में धारा का वैल्यू क्या होता है, समान होता है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसका धारा निकालेंगे। क्या करेंगे, धारा निकालेंगे। अब धारा के लिए क्या होगा, अब देखिए तुल्य प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ा तो छः चार दस, प्रतिरोध कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब वोल्टेज कितना दिया, पाँच वोल्ट दिया है, तो धारा कितना होगा, बी बराबर कितना होता I R. B बराबर I R से अगर हम आई आई बराबर लिखे तो कितना हो जाएगा, अगर हम आई बराबर लिखें, ठीक है, तो आई बराबर कितना होगा, बी बटे बी, बी बराबर कितना होता है I R, तो आई बराबर कितना होगा, बी बटे आर हो जाएगा। अब वोल्टेज कितना दिया है, पाँच वोल्ट दिया है, आर का वैल्यू कितना दिया है, दस दिया है। कितना दिया है, दस दिया है, तो एक जीरो है तो एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, नहीं दशमलव पाँच इसका धारा हो जाएगा। अब चार ओम में पूछा है, ठीक है, चार ओम में विभव पात यानी वोल्टेज कितना होगा, तो बी बराबर कितना होता है, I R होता है। आई का वैल्यू कितना निकला है, दशमलव पाँच निकला है। कितना निकला है, दशमलव पाँच। और आर का वैल्यू कितना है, चार है, ठीक है, कितना है, चार। तो पाँच चौक बीस, एक अंक पे दशमलव लगेगा, कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दो ओम प्रतिरोध वाले तीन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में संयोजित प्रभावी प्रतिरोध प्रतिरोध निम्नलिखित निम्नांकित में कितना होगा। अब कह रहे दो ओम के तीन प्रतिरोध है श्रेणी क्रम में, तो दो प्लस दो प्लस दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि तीन ओम, दो ओम, छः ओम प्रतिरोध समांतर क्रम में संयोजित हो तो उनके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा। देखिए यहाँ पर आपको न्यूमेरिकल नहीं लगाना है, ठीक है, यहाँ आपको बताना है कि इसके हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका कौन सा सही होगा कि प्रत्येक प्रतिरोध में विभवांतर बराबर होगा, यही सही हो जाएगा क्योंकि समांतर क्रम में क्या होता है, विभवांतर सब में समान होता है, ठीक है, तो यही सही हो जाएगा। प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली धारा बराबर हो, धारा तो श्रेणी क्रम में बराबर होती है, इसमें अलग अलग होता तो ये गलत हो जाएगा। छः ओम प्रतिरोध से गुजरने वाली धारा अधिकतम होगी, ठीक है, क्या होगी, कह रहा है धारा अधिकतम होगी, अब ये नहीं होगी, ठीक है, प्रतिरोध का मान बढ़ जाएगा, ये भी गलत है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ये वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर कर नहीं करता है। कह रहा प्रतिरोध है, यहाँ पर देखिए प्रतिरोध कह रहा किस पर निर्भर नहीं करता, तो लंबाई पर करता है, तापमान पे करता है, अनुप्रस्थ काट यानी उसके क्षेत्रफल पर डिपेंड करता है, चालक से प्रवाहित होने वाली धारा पर निर्भर नहीं करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि समान लंबाई और समान मोटाई वाले तीन तार ए बी सी के प्रतिरोध क्रम से दिए गए हैं, उनकी प्रतिरोधकता। तो देखिए हम जानते हैं आर बराबर कितना होता है, रो एल बाई ए होता है, यही तो होता है रो एल बाई ए। अगर हम ये निकालना चाहें रो का वैल्यू, तो रो किस, रो देखिए इसके क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रतिरोधकता, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आर के। तो क्या होगा, बस इसी जैसे ही अगर जिस अनुपात में ये होगा उसी अनुपात में ये हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, ये यही अनुपात लेना है आपको, ठीक है, यानी दशमलव पाँच दो एक होगा। अब देखिए इसमें दशमलव नहीं दिया, बस आपको क्या करना है, अगर पाँच है तो कितना हो जाएगा, पाँच बटे दस हो जाएगा, कितना होगा, पाँच बटे दस, दशमलव हटेगा, अनुपात लगाएंगे ये कितना होगा, दो बटे दस हो जाएगा, और ये कितना है, एक। अब देखिए हर बराबर कर लीजिएगा, तो हर बराबर करने के लिए क्या है, इसका एलसीएम लेंगे तो ऊपर कितना होगा, पाँच ही होगा, इधर दो होगा, ये कितना हो जाएगा, ये वाला दस इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, पाँच दो दस हो जाएगा, पाँच दो दस। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एल लंबाई और ए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले एक तार का प्रतिरोध दशमलव पाँच है, समान पदार्थ से निर्मित समान लंबाई और टू ए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का प्रतिरोध कितना होगा। देखिए इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इसको दो तरीके से आपको बता दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें कह रहा है जो प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तो प्रतिरोध इसमें सिर्फ चेंज किस में हो रहा है, उसके क्षेत्रफल पर, ठीक है। तो जो प्रतिरोध है वो किस पे डिपेंड करेगा, उसके क्षेत्रफल के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो जब इसको दो गुना करेंगे, क्षेत्रफल को दोगुना करेंगे, ठीक है, तो प्रतिरोध क्या होगा, आधा हो जाएगा। नया प्रतिरोध क्या होगा, पहले का आधा हो जाएगा। अब पहले का प्रतिरोध है कितना, दशमलव पाँच है, तो इसका आधा कितना हो जाएगा, इसका दशमलव पाँच का आधा दशमलव दो पाँच हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका बी वाला सही होगा। देखिए दूसरा तरीका आपको बता दे रहे हैं, सिर्फ चेंज क्या हो रहा है, इसका क्षेत्रफल चेंज हो रहा है, तो फार्मूला कौन सा लगाएंगे कि जो आर वन है, ठीक है, ये किस पे डिपेंड कर रहा है, उसके क्षेत्रफल पर, किस पे कर रहा है, उसके क्षेत्रफल पर। दूसरा जो प्रतिरोध है इसका जब रिलेशन लेंगे तो इसका प्रतिरोध नीचे आएगा तो ये पलटेगा तो कहाँ चला जाएगा, इसके ऊपर चला जाएगा, यानी ए टू हो जाएगा, ठीक है। अब इसी फार्मूले से लगाएंगे तो आपका नया प्रतिरोध पता चल जाएगा, ठीक है। तो आर वन का वैल्यू है कितना, दशमलव पाँच है, कितना है, दशमलव पाँच है, और are to का वैल्यू यही आपको निकालना है। ए टू का वैल्यू कितना है, टू ए है, और ए का वैल्यू कितना है, ए वन का ए है, तो ए से ए कट जाएगा। अब देखिए अब इसका जब त्रिया गुणा करेंगे, इधर are to आ जाएगा, दो इधर आएगा, तो वहीं दशमलव पाँच बट्टे दो बनेगा, और दशमलव पाँच बट्टे दो का आधा कितना होगा, ए बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दस ओम के दो समान प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़े हुए यह संयोजन दस ओम के तीसरे प्रतिरोध से जोड़ा गया जाता है, संयोजन का समकक्ष प्रतिरोध के बराबर होगा। तो देखिए इसमें कह रहा है कि पहले उसको समांतर क्रम में जोड़ा गया है, फिर दस ओम के तार तीसरे प्रतिरोध से जोड़ा गया है, यानी पहले दो को समांतर क्रम में जोड़ना है, जो आएगा फिर उसको दस ओम के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ देना है। तो दस ओम के दो प्रतिरोध को इस समांतर क्रम में जोड़ेंगे कितना होगा, एक बटे दस, एक बटे दस, ये किसके बराबर होगा, एक बटे आर के बराबर हो जाएगा। अब ऊपर कितना होगा, दो बटे दस हो जाएगा। कितना होगा, दो बटे दस हो जाएगा। भाई हर समान आता है तो अंश को सीधे सीधे जोड़ लिया जाता है। इसको काटेंगे कितना होगा, एक बटे पाँच, यानी कितना होगा, एक बटे पाँच हो जाएगा। यानी आर कितना है, एक, एक बटे आर बराबर एक बटे पाँच है तो आर बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब इस तीसरे वाले के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ दीजिएगा, दस ये ओम है, ये पाँच ओम है, दस पाँच कितना हो जाएगा, पंद्रह ओम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि व्हीट स्टोन ब्रिज का उपयोग कि-, किसके मापन से किया जाता है? व्हीट स्टोन ब्रिज का उपयोग किसके मापन से किया जाता है? तो प्रतिरोध के मानों का, ठीक है, किसके किया जाता है, प्रतिरोध के मानों का किया जाता है। यानी व्हीट स्टोन ब्रिज से क्या माप किया जाता है, प्रतिरोध ही किया जाता है, ठीक है। व्हीट स्टोन ब्रिज ऐसे बनता है, देखिए आप फिगर देखे होंगे तो ये फिर ऐसे बनता है, हम थोड़ा सा बना नहीं, यहाँ पर ऐसे बनता है, आपको बस मोटी मोटा समझ लीजिएगा। ऐसे आप देखे होंगे यही व्हीट स्टोन ब्रिज होता है, ठीक है। यहाँ पर प्रतिरोध होता है, इसी का वैल्यू ज्ञात किया जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि इन दोनों का जो रेशियो होता है, ठीक है, इन दोनों रेशियो के क्या होता है, बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है कि एक यदि एक सर्किट का प्रतिरोध दुगना कर दिया जाए तो पहले वोल्टेज को समान रखने के लिए सर्किट में प्रवाहित विद्युत धारा, तो विद्युत धारा कितना करना पड़ेगा, यही आपको बताना है। देखिए कह रहा है यदि एक सर्किट का प्रतिरोध दुगना कर दिया जाए तो उसमें वोल्टेज को समान रखने के लिए, तो देखिए इसमें वो आपको ओम का नियम लगाना पड़ेगा। बी बराबर कितना होगा, I R होगा। कितना होगा, बी बराबर I R. कह रहा है प्रतिरोध को दुगना कर दिया जाए तो प्रतिरोध को क्या करना कर दिया जाए, कह रहा है दोगुना कर दिया जाए तो वोल्टेज को कह रहा समान रख, अगर इसको दोगुना कर देंगे तो धारा को क्या करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा। भाई यहाँ पर अगर टू आर होगा, अगर तो आई का वैल्यू अगर इसका आधा करेंगे तो तभी तो दो से कट के बराबर होगा, तो आधी कह रहा है विद्युत धारा होगा तो कह रहा है वोल्टेज को समान रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, विद्युत धारा को आधी घट जाएगी या आधी करनी पड़ जाएगी, आधी बढ़ जाएगी नहीं आधी घट जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका बी वाला सही हो जाएगा। कि इलेक्ट्रिक सर्किट में धारा नियंत्रक का प्रयोग प्रायः को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। धारा नियंत्रक का प्रयोग किसके लिए किया जाता है आपको बताना है, ठीक है। तो कह रहा है इलेक्ट्रिक सर्किट में धारा नियंत्रक का प्रयोग प्रायः प्रतिरोध को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। किसको परि-, किसके लिए, प्रतिरोध के लिए, ठीक है। क्योंकि धारा के मार्ग में जो अवरोध उत्पन्न करता है वही क्या कहलाता है, प्रतिरोध कहलाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पदार्थ के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाला कारक है, तो प्रतिरोध को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? तो अभी बताएं हैं चार पे डिपेंड करता है प्रतिरोध, उसके तापमान पर भी करता है, पदार्थ की प्रकृति पे भी करता है, उसकी लंबाई पर, उसके क्षेत्रफल, यानी चारों डिपेंड करता है। यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता के मान से इसकी चालकता निर्धारित होती है। निम्न प्रतिरोधकता वाली धातुएं हैं, आपको बताना इसमें निम्न प्रतिरोधकता वाली धातुएं हैं कौन सी हैं? सुचालक की भांति व्यवहार करती हैं। ठीक है, निम्न प्रतिरोधकता वाली धातुएं सुचालक की भांति व्यवहार करती हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किसी चालक की प्रतिरोधकता इस पर निर्भर करती है। तो अभी बताएं चालक की जो प्रतिरोधकता है वो किस पे डिपेंड करती है, वो किस पदार्थ का बना हुआ है, यानी सामग्री पे करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। क्षेत्रफल लंबाई पे तो बिल्कुल नहीं करता है, वो प्रतिरोध डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन है कि सड़कों गलियों को प्रकाशमय करने के लिए लगाए गए लैंपों को जोड़ा जाता है। अगर इसके पहले वीडियो देखे होंगे तो ये भी क्वेश्चन करवा चुके हैं। ठीक है, तो किसमें जोड़ा जाता है? समांतर क्रम में। किसमें जोड़ा जाता है? समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। लेकिन ये वाला क्वेश्चन आता है कि दिवाली में जो प्रकाश की सजावटें की जाती है वो किसमें जोड़ा जाता है? वो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है एक पदार्थ में क्या होने पर अतिचालक पदार्थ होता है? यदि प्रतिरोध का मान शून्य होगा तो क्या होगा? अतिचालक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अतिचालक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इनमें से निम्न प्रतिरोधकता होती है, आपको बताना है इसमें इनमें से निम्न प्रतिरोधकता होती है। तो बताएं दोस्तों कुछ क्वेश्चन आपको याद करना ही पड़ेगा जिसमें नाइक्रोम का, ठीक है, प्रतिरोधकता क्या होती है? निम्न होती है। अगला क्वेश्चन है, जैसे ये क्वेश्चन है ये भी आपको याद ही करना पड़ेगा, ठीक है, कि तांबा की प्रतिरोधकता कितनी होती है? एक, एक दशमलव छः नौ दस की पावर माइनस साठ ओम मीटर होती है। तो कौन सा होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक कंडक्टर का प्रतिरोध सीधे अनुपातिक होता है। एक कंडक्टर का प्रतिरोध किसके अनुपात सीधे से अनुपातिक होता है? तो देखिए प्रतिरोध किस पे डिपेंड करता है? उसके रो एल बाई ए पे। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पूछा यानी सीधे अनुपातिक किसके होता है? उसके लंबाई के। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अत्यधिक अत्यधिक प्रतिरोध वाले चालक को क्या कहा जाता है? तो अत्यधिक प्रतिरोध वाले चालक को क्या कहा जाता है भाई? उसको प्रतिरोधक कहा जाता है। क्या बोला जाता है उसको? प्रतिरोधक बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको? प्रतिरोधक। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन है अगर किसी चालक का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो इसका ऊष्मीय प्रभाव, देखिए जो ऊष्मीय प्रभाव होता है वो किस पे डिपेंड करता है, यानी हीट, एच क्या होता है हीट। इसके पहले वीडियो देखे होंगे तो इस फार्मूले पर हमने क्वेश्चन भी करवा दिया है। ये क्या होता है आई स्क्वायर आर टी, ठीक है, क्या होता है आई स्क्वायर आर टी। तो कह रहा है कि प्रतिरोध आधा करेंगे तो जो उस देखिए इसका ऊष्मीय प्रभाव यानी जो हीट है किस पे डिपेंड कर रहा है, प्रतिरोध की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यानी अनुपाती। तो इसका अगर प्रतिरोध आधा करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी ऐसे तार के प्रतिरोध क्या होगा, किसी ऐसे तार के प्रतिरोध क्या होगा जिसमें दो वोल्ट के संभावित विभवांतर लागू किया जाता है, तार के माध्यम से करंट एक एम्पियर है, ठीक है। तो प्रतिरोध तो बस ओम के नियम से बी बराबर कितना होगा, I R हो जाएगा। आर का वैल्यू पूछा है तो बी अपन आई का रेशियो होगा। अब वोल्टेज कितना दिया है, दो वोल्ट दिया है, और आई का वैल्यू कितना दिया है, एक एम्पियर दिया है, तो दो बटे एक कितना होगा, दो ओम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब कई प्रतिरोध में जोड़े जाते तो उनका संयुक्त प्रतिरोध उनमें से न्यूनतम प्रतिरोध से कम होता। तो क्वेश्चन पढ़ ही चुके हैं। समांतर क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तब ऐसे आते होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एस आई इकाई ओम है, तो किसका ओम होता है, तो पता है आपको प्रतिरोध का एस आई इकाई क्या होता है, ओम होता है। अगला क्वेश्चन है, अब ये भी देखिए बहुत आसान है कि आर किसके बराबर होता है, तो वोल्टेज और धारा का जो अनुपात होता है, ठीक है, वो किसके बराबर होता है, उसके प्रतिरोध के बराबर होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा भाई, ए वाला सही हो जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और लाइक कमेंट तो ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि ये फ्री कॉस्ट होता है। अगला क्वेश्चन है कि एक कंडक्टर का प्रतिरोध किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो भाई कंडक्टर का जो प्रतिरोध किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, उसके क्षेत्रफल के। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत रोधियों का प्रतिरोधकता कितनी होती है, तो विद्युत रोधियों का प्रतिरोधकता कितनी होती है, दस पे दस की पावर बारह ओम मीटर से दस की पावर सत्रह ओम मीटर, यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अब इस प्रकार के क्वेश्चन आपको याद ही करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, ये तो आपको पता है दो ही संयोजन होता है, श्रेणी क्रम में सीधे सीधे जोड़ा जाता है। अगर इस तरह है इसके मतलब समांतर क्रम में हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए एक बटे आर बराबर कितना होगा, आर वन प्लस सॉरी एक बटे आर वन और प्लस एक बटे are to. तो अब इसका गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ऊपर R one R one plus R two, नीचे कितना होगा आर वन और are to हो जाएगा, एक बटे आर बराबर। तो पलटेंगे तो आर बराबर कितना होगा, ये चीज़ें ऊपर चला जाएगा, ये चीज़ें नीचे आ जाएगा, यही फार्मूला बन जाएगा। तो कौन सा क्रम होगा, ये समांतर क्रम होगा। अगला क्वेश्चन है कि एक सुचालक में से दो एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाह होता है और जिसके अंत में चार वोल्ट की गतिज ऊर्जा पर है, सुचालक की प्रतिरोध, तो प्रतिरोध क्या होता है, बी अपान आई होता है। वोल्टेज कितना दिया है, चार वोल्ट, धारा दो दिया है तो दो दूनी चार यानी दो ओम हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। देखिए अब थोड़ा सा क्वेश्चन को स्पीड में कराते हैं क्योंकि अब पढ़ चुके हैं। दो बल्बों में से एक दूसरे की तुलना में अधिक चमकता है, कौन से बल्ब का प्रतिरोध उच्च होगा? तो बताना है कि कौन से बल्ब का प्रतिरोध उच्च होगा, ठीक है। अब देखिए कौन से बल्ब का प्रतिरोध उच्च होगा, ठीक है, तो किसका होगा, जो डीम बल्ब है, ठीक है, जो डीम बल्ब है उसका प्रतिरोध क्या होगा, उच्च होगा। भाई देखिए प्रतिरोध क्या करता है, धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करता है, तो जिसमें ज़्यादा विरोध होगा, ठीक है, जिसमें प्रतिरोध कह रहा प्रतिरोध उच्च यानी जिसमें प्रतिरोध उच्च होगा उसमें धारा का विरोध ज़्यादा होगा। अब ज़्यादा धारा जाएगा नहीं तो क्या होगा, डीम बल्ब होगा, यानी उसकी लाइट क्या होगी, थोड़ा कम होगी। और जिसका प्रतिरोध कम होगा, प्रतिरोध कम होगा, धारा अधिक जाएगी तो ज़्यादा शाइनिंग यानी चमकेगा। तो कौन सा होगा, डीम बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा, उच्च हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए जैसे एक क्वेश्चन है, किसी पिंड के माध्यम से विद्युत धारा प्रवाहित हो गई है तो किसी बारह वोल्ट वाली बैटरी के टर्मिनल का प्रतिरोध इतना छूती है, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा, विद्युत धारा, बस बी बराबर I R से लगाएंगे तो क्या होगा, देखिए बी बराबर कितना होता है I R, तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, बी बटे आर हो जाएगा। अब वोल्टेज कितना दिया है, बारह वोल्ट दिया, कितना दिया, बारह वोल्ट, और इसका वैल्यू कितना दिया है, देखिए अब इसमें कुछ करना नहीं है आपको, ठीक है। इसमें देखिए ये पाँच जीरो है तो दस की पावर पाँच हो जाएगा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब ऑप्शन में देखिए एक बटे बारह से सिर्फ एक ही ऑप्शन शुरू है, तो क्या करेंगे, एक देखिए एक यहाँ पर जैसे दस की पावर पाँच है तो यहाँ पर इसको दस की पावर चार लिख दीजिए, एक दस अलग कर दीजिएगा, तो ये वाला जो जीरो है तो यहाँ पर लग जाएगा एक दशमलव दो बन जाएगा, और दस की पावर चार ऊपर जाएगा तो ये माइनस चार हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि दो प्रतिरोधकों में प्रतिरोधकों में समान विभवांतर मौजूद है, कह रहा है दो प्रतिरोधकों में समान विभवांतर है, अगर वोल्टेज समान है तो वो किसमें जुड़े होंगे, समांतर क्रम में जुड़े होंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक इलेक्ट्रिक लैंप जिसका प्रतिरोध चालीस ओम है और आठ ओम के सुचालक को बारह वोल्ट की बैटरी के श्रृंखला में, श्रृंखला मतलब क्या होता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है परिपथ का कुल प्रतिरोध, तो कुल प्रतिरोध क्या होगा, सीधे सीधे जोड़ दीजिएगा, चालीस ओम और आठ ओम, चालीस आठ अड़तालीस ओम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक सर्किट का परिणामी प्रतिरोध क्या होगा जिसमें प्रत्येक श्रृंखला में 25 ओम के तीन प्रतिरोध हैं। श्रृंखला मतलब बताएं श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में अगर जोड़ रहे हैं तो कितने प्रतिरोध को, तीन प्रतिरोध हैं। और इसका प्रत्येक का वैल्यू कितना, 25, तो 25 तीन पचहत्तर हो जाएगा। 25 प्लस 25 प्लस 25, 25 तीन पचहत्तर, यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन तो आप ओरल कर सकते हैं, लगाने की जरूरत नहीं है। कि जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक समान बिंदु के बीच जोड़ा जाता है तब वो कह रहा है कि एक समान बिंदु के बीच, तो समान बिंदु के बीच अगर जोड़ रहे हैं तभी बताएं, जैसे एक प्रतिरोध ऐसे जोड़ दीजिएगा, एक प्रतिरोध ऐसे जोड़ दीजिएगा इसी बिंदु से, तो दो बिंदु के बीच अगर जोड़ा जाएगा तो समांतर क्रम होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन आप ऊपर पढ़ चुके हैं कि प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है, आपको बताना इसमें प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है, तो प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या हो जाएगी। देखिए प्रतिरोधकता आप जानते हैं फार्मूला से कि रो किसके सॉरी प्रतिरोध जो आर है किसके बराबर होता है, रो एल बाई ए, तो हमें इसी का निकालना है रो का, तो तिरिया गुणा करेंगे तो जो रो का वैल्यू है कितना हो जाएगा, आर ए बटे एल हो जाएगा। अब इसी का यूनिट निकाल लीजिए, इसका मात्रा कितना होगा, ओम हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ओम हो जाएगा। और क्षेत्रफल का कितना होगा, मीटर स्क्वायर होगा, कितना होगा, मीटर स्क्वायर होगा। और नीचे कितना है, मीटर है, ठीक, कितना है, मीटर है। तो देखिए मीटर से एक मीटर कट जाएगा, बचेगा ऊपर कितना, ओ मीटर, यानी कौन सा सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि एक परिपथ के माध्यम से विभवांतर और धारा दोगुनी हो जाती है, फिर विभवांतर और धारा दोगुनी हो जाती है, परिपथ का प्रतिरोध, भाई देखिए जो आर है ये किसके बराबर होता है, वोल्टेज और आई का वैल्यू होता है। खैर विभवांतर और धारा दो, ये भी दो गुना हो जा रहा है, ये भी दो गुना हो जा रहा है, तो कट जाएगा, तो प्रतिरोध कितना होगा, जितना पहले था, ठीक है, तो समान रहेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ में उच्चतम प्रतिरोधकता है, उच्चतम प्रतिरोधकता किसमें है, एबोनाइट में है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुचालक के प्रतिरोध को प्रतिकूल के रूप में प्रभावित करेगा, तो कौन करेगा, देखिए प्रतिकूल, अब किसको, प्रतिरोध को। तो देखिए जो ये होता है रो एल बाई ए, तो ये तो अनुकूल होता है ना कि ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ये भी बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा। प्रतिकूल मतलब उसको व्युत्क्रम में होगा, ठीक है, यानी उसका उल्टा प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए क्षेत्रफल जो होता है प्रतिकूल होता है, क्योंकि ये बढ़ेगा तो ये क्या होगा, घटेगा, यानी इसके लिए प्रतिकूल होगा। तो प्रतिरोध को प्रतिकूल के रूप में प्रभावित कौन करेगा, उसका क्षेत्रफल करेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति के पास पांच प्रतिरोध है, उन जिनमें से प्रत्येक का मान एक बटे पाँच, उन्हें जोड़कर प्राप्त किए गए अधिकतम प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा, इसमें श्रेणी क्रम समांतर क्रम की बात नहीं कहा गया है। अच्छा हाँ, यहाँ पर देखिए अधिकतम प्रतिरोध अभी पता है, जब ये अधिकतम की बात करेगा आपको श्रेणी क्रम में जोड़ना है और न्यूनतम की बात करेगा तो समांतर क्रम में। तो अधिकतम कह रहा था यानी श्रेणी क्रम में जोड़ना है, तो श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे कैसे, श्रेणी क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, आर बराबर सीधे सीधे जोड़ते हैं, यानी एक बटे पाँच, एक बटे पाँच, एक बटे पाँच और एक बटे पाँच, ठीक है। अब ये चार हुआ, एक बार और जोड़ देना एक बटे पाँच। तो देखिए जब हर समान होते तो सीधे सीधे जुड़ जाते, यानी ऊपर एक एक है पाँच बार तो पाँच हो जाएगा, नीचे भी पाँच है, पाँच से पाँच कट जाएगा यानी एक हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा घटक एक चालक के प्रतिरोध को प्रभावित नहीं करता। तो देखिए पदार्थ तो करता है, क्षेत्रफल करता है, लंबाई करता है, लेकिन दबाव नहीं करता है, यानी प्रेशर नहीं करता। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रतिरोधकता के व्युत्क्रम को कहते हैं, तो प्रतिरोधकता के व्युत्क्रम को कहते हैं तो क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं। प्रतिरोधकता के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं। क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं। देखिए जो हमारा प्रतिरोधकता क्या होता है, अभी पढ़े ना रो, और जो रो आता है क्या होता है, प्रतिरोधकता होता है। तो इसके व्युत्क्रम की बात कर रहा है, तो ये क्या कहलाता है, चालकता। इसको सिग्मा से दिखाया जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ग्यारह ओम प्रतिरोध वाली तार को इस पर त्रिज्या दोगुनी कर दिया जाता है तो तार का नया प्रतिरोध। अब देखिए इसको कैसे लगाना, तो जो हमारा प्रतिरोध है वो त्रिज्या पे डिपेंड कैसे करता है, वो नीचे क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, यानी पाई आर स्क्वायर होता है, यानी यहाँ पर स्क्वायर करेंगे ये क्या होता है, यानी यूनिवर्सली क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है। तो इसमें कह रहा है त्रिज्या को दोगुनी, जब दोगुनी करेंगे तो ये चीज़ें दोगुनी करेंगे तो जैसे टू आर का स्क्वायर करेंगे कितना होगा, चार हो जाएगा, यानी चार आर स्क्वायर हो जाएगा। यानी जो भी प्रतिरोध होगा उसका क्या हो जाएगा, एक चौथाई हो जाएगा। यानी पहले प्रतिरोध कितना है, ग्यारह है, तो ग्यारह का एक बटे चार कर देना, ग्यारह का चौथाई कर दीजिएगा, ठीक है, तो चार दूनी आठ होगा, ठीक है, चार दूनी आठ, तीन बचेगा, दशमलव लगाएंगे तीस और चार सत्ते अट्ठाईस, यानी दो दशमलव सात, दो दशमलव सात एक ऑप्शन जो शुरू है बी वाले में, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तार का प्रतिरोध के व्युत्क्रम के अनुपात में होता है, जो तार का प्रतिरोध किसके व्युत्क्रम में होता है उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक की प्रतिरोधकता व्युत्क्रमानुपाती होता है तो उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन है, ठीक है, दोनों क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम में आए हैं। देखिए ये R R B J E में आया है, ये R R B group D में आया है। ये नहीं कि क्वेश्चन सेम है, बस देखिए क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा वही है, बस अलग अलग एग्जाम में, ये ग्रुप डी में आया है और ये R R B J E में आया है। अगला क्वेश्चन है कि यदि प्रतिरोध बढ़ता है तो विद्युत धारा, ठीक है भाई, प्रतिरोध बढ़ता है तो विद्युत धारा, सिंपल सी बात है, प्रतिरोध क्या करता है, धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करता है, तो जितना प्रतिरोध बढ़ेगा विद्युत धारा उतनी ही कम हो जाएगी। तो क्या होगी, अगर प्रतिरोध बढ़ता है तो विद्युत धारा कम हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला सही हो जाएगा। वैसे भी देखिए ओम के नियम के अनुसार देखेंगे तो बी बराबर कितना होता है, I R. अब इन दोनों में रिलेशन क्या होता है, आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल आई होता है, ठीक है, क्या होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी एक बटे आई होता है, एक बटे आई होता है। तो जैसे जैसे ये बढ़ेगा वैसे वैसे ये घटेगा। अगला क्वेश्चन है कि ऊष्मा के जूल नियम के अनुसार सर्किट में उत्पन्न ऊष्मा कुछ कारकों पर निर्भर करती है, इनमें से इनमें से निम्न में से किसे आरोपित किया जा सकता है, तो किस पे डिपेंड करती है यही आपको बताना है। तो देखिए इसमें किस पे डिपेंड करती है, तो अभी पढ़े हैं कि जो ऊष्मा होती है वो किस पे डिपेंड करती है, जो एच होती है, और फार्मूला क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी, यानी ऊष्मा किस पे डिपेंड करती है, धारा, प्रतिरोध और उसके तापमान पर प्रवाहित हो रही धारा पर निर्भर करती है, बहुत सही। उसके बाद कह रहा है धारा चालक का प्रतिरोध और धारा चालक का प्रतिरोध और इसमें धारा के प्रवाहित होने वाले समय, और देखिए तीनों पे डिपेंड करती है, तो ज़्यादा ऑप्शन सही कौन होगा, बी वाला, क्योंकि तीनों पे एक साथ दे दिया तो बी वाला सही होगा। उसके प्रतिरोध पे ये भी डिपेंड करती है और धा, धा, धारा और धारा प्रवाहित होने समय इस पे करती है, लेकिन इसमें देखिए ऑप्शन अगर बी में देखेंगे तो तीनों कारक एक में ही दे दिया, तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन होगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है बारह ओम प्रतिरोध वाली तार को दुगना कर दिया जाता है तो तार का नए प्रतिरोध की गणना कीजिए। देखिए इसमें ये नहीं कहा है कि लंबाई को दुगना कर दिया जाए कि क्षेत्रफल को, तो देखिए जो हमारा प्रतिरोध होता है वो किस पे डिपेंड करता है, रो एल बाई ए पे। तो अगर यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ध्यान से आपको समझना पड़ेगा कि तार को दुगना कर दिया जाता है। अच्छा, तार को अब यहाँ दुगना, लंबाई देखिए लंबाई की अगर बात करता है, ठीक है, अगर तार की लंबाई की बात करता तो लंबाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो अगर लंबाई दुगना करेगा तो प्रतिरोध दुगना हो जाएगा। तो देखिए बारह ओम है तो चौबीस ओम हो जाता है, तो कहीं पे दिया नहीं, इसके मतलब किसकी बात कर रहा है, तो त्रिज्या की बात कर रहा है। तार को दोगुना कर दिया यानी उसकी त्रिज्या को दोगुना कर दिया जाएगा तभी होगा, क्योंकि क्षेत्रफल भी अगर दुगना करेंगे, क्षेत्रफल दुगना करेंगे तो इसका आधा हो जाएगा, छः भी नहीं है, यानी त्रिज्या। अब इसमें देखिए पूरा क्वेश्चन इंग्लिश वर्जन होता तो क्लियर होता, अब हम देखिए क्षेत्रफल को भी दोगुना करेंगे तो आधा हो जाएगा, इसको करेंगे तो दो गुना हो जाएगा, यानी क्षेत्रफल को दोगुना की बात करेगा तो देखिए आर स्क्वायर डिपेंड करता है, तो इसका अगर दोगुना करेंगे तो कितना होगा, एक चौथाई हो जाएगा, कितना होगा, एक चौथाई हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन अभी बता चुके हैं। तो बारह का एक चौथाई कितना होगा, चार तीन बारह यानी तीन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही होगा। क्वेश्चन में कहना चाहिए उसकी त्रिज्या को दोगुना किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या होता है, तो ये बता ही चुके हैं क्या होता है, ओम मीटर होता है। क्या होता है, ओम मीटर होता है। अगला क्वेश्चन है कि देखिए अगला क्वेश्चन है नौ ओम प्रतिरोध वाले तार को दोगुना कर दिया जाता है तो तार के नए प्रतिरोध की गणना कीजिए। अब देखिए वही तार को दोगुना कर दिया जाता है, यानी त्रिज्या को दोगुना जैसे करेंगे तो उसका एक चौथाई हो जाएगा, यानी नौ बटे कितना होगा, चार होगा, तो चार दूनी आठ। देखिए एक ही ऑप्शन दो से शुरू हो रहा है तो कौन देखिए अब करेंगे नौ बटे चार को तो यही आएगा दो दशमलव दो पाँच आएगा। देखिए ये भी नियम होता है, जैसे आपको यूनिट डिजिट पता चल गई, ठीक है, या कोई एक जैसे दो से शुरू हो रहा है एक ही ऑप्शन में है तो आप उसी को करके आगे बढ़ जाएंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किसी प्रतिरोध के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा इसके व्यतिक्रमानुपाती होता है, तो किसके व्यतिक्रमानुपाती होता है यही आपको बताना है, ठीक है, किसके व्यतिक्रमानुपाती होता है यही आपको बताना। कह रहे किसी प्रतिरोधक के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा, अब देखिए ओम के नियम के अनुसार बी बराबर कितना होता है, I R. अगर इनमें दोनों रिलेशन, रिलेशन निकालना है, क्योंकि इसमें कहा प्रवाहित होने वाली धारा किसके व्यतिक्रमानुपाती होता है, तो ये भी इन दोनों रिलेशन होता है, तो क्या होता है एक बटे आर होता है, तो किसके व्यतिक्रमानुपाती होता है उसके प्रतिरोध के। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि प्रतिरोध को आधा कर दिया जाए, प्रतिरोध को आधा कर दिया जाए तो धारा, तो बी बराबर जो वोल्टेज है वो धारा के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, बी बराबर I R, sorry अच्छा बी बराबर I R पूरा लेना पड़ेगा क्योंकि इन दोनों रिलेशन पूछा है। प्रतिरोध को आधा कर दिया जाए तो इन दोनों रिलेशन क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो अगर प्रतिरोध को आधा करेंगे, ठीक है, अगर ये प्रतिरोध को आधा करेंगे तो धारा क्या होगा, दो गुना हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब तार की लंबाई दोगुनी की जाती है तो मीटर की रीडिंग कम हो जाता है, कम हो जाता कितना हो जाता है ये आपको पता ना। देखिए ये क्वेश्चन जब आएगा तो आपको ध्यान से करना है, ठीक है, क्या करना है ध्यान से, क्योंकि क्वेश्चन में क्या रहा है कि जब तार की लंबाई दोगुनी किया जाएगा, ठीक है, जब तार की लंबाई दोगुनी किया जाएगा तो धारा में क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है, भाई तभी तो अब एमीटर की बात कर रहा है, एमीटर क्या मापता है, धारा मापता है, तो आपको ध्यान देना धारा पे क्या प्रभाव पड़ेगा। अब सिर्फ लंबाई से पहले समझ लीजिएगा कि देखिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है एल के। तो कह रहा है जब तार की लंबाई दोगुनी कर, जब तार की लंबाई को दोगुना करेंगे, ठीक है, लंबाई को दोगुना करेंगे तो प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। प्रतिरोध क्या होगा, दोगुना हो जाएगा। और आई और आर में क्या रिलेशन होता है, एक बटे आर होता है। तो अगर ये आप देखिए भाई लंबाई दोगुना की प्रतिरोध दोगुना हो गया, अब प्रतिरोध जैसे ही दोगुना होगा धारा क्या हो जाएगा, आधी हो जाएगी। तो अमीटर की रीडिंग क्या हो जाती है, आधी कम हो जाती है। तो कौन सा हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन जब आएगा आपको ध्यान से करना है। अगला क्वेश्चन है कि तार की लंबाई दोगुनी करने पर एमीटर की रीडिंग किस प्रकार प्रभावित होती है। अच्छा देखिए यही क्वेश्चन आपको लग रहा सेम है, नहीं क्वेश्चन सेम है। यहाँ पे देखिए ये question R R B group D में पूछा है और ये क्वेश्चन इसमें किसमें पूछा है, ए एल पी में पूछा हुआ है। तो सेम क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं, तो थोड़ा जब भी पढ़िए ध्यान से पढ़िएगा। तो तार की लंबाई दोगुना करने पर एमीटर की रीडिंग किस प्रकार प्रभावित होती है, तो किस प्रकार प्रभावित होती है तो अभी पता चल गया होगा कौन सा होगा इसका, यह आधी रह जाती है। क्या रह जाती है, आधी रह जाती है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक दूसरे के साथ क्रमवार जोड़ा जाता है, यानी यहाँ जैसे एक जोड़ रहे हैं फिर एक जोड़ रहे हैं फिर एक जोड़ रहे हैं, क्रम से जोड़ रहे हैं, तो उसको श्रेणी क्रम बोलते हैं। तो कौन उसका हो जाएगा, उसको श्रेणी क्रम बोला जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन हो जाएगा वो, क्रमवार जोड़ा जाता है तो श्रेणी क्रम होता है, और एक बिंदु के बीच जोड़ा जाता है तो समांतर क्रम होता है। और आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, ठीक है, कि इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। अधिकतम कितना प्रतिरोध बनाया जा सकता है, ठीक है। चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।